नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA tricky classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे UPSSSC VDO की एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है, जनरल वालों की कट ऑफ यहां पर कितनी रहने वाली है, ओबीसी की कितनी जाएगी, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए कितनी रह सकती है और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर कट ऑफ क्या है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर फीमेल की जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, तो सारी बातें आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलेगा। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद है उसको लाइक कीजिएगा और इस इन्फॉर्मेशन को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ जो आपके फेसबुक पे हैं, व्हाट्सअप पे हैं, इंस्टा पे हैं, तो सभी के साथ दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के अपने इस वीडियो की। दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमें Instagram और टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए, जिससे कि आप लोग को इसी तरीके से सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम आपको ये बताएंगे कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए हैं तो आप लोग का यहाँ पर सिलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता है, कितने क्वेश्चन पे सिलेक्शन जो है आपका उम्मीद बन रही है, पक्का है या फिर नहीं है। तो जैसे कि दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर पुरुष यानी कि मेल कैंडिडेट के लिए। तो मेल कैंडिडेट के लिए जनरल और जनरल यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी की बात करें, अगर आप लोगों ने दोस्तों 90 क्वेश्चन करेक्ट किए हैं और बाकी जो आप लोग के 150 में से अगर आपके 90 क्वेश्चन करेक्ट है, बाकी आप लोगों ने क्वेश्चन जो है छोड़ दिए, उसको जो है अटेम्प्ट नहीं किया, बस सिर्फ आपने 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। और मान के चलिए दोस्तों इस 90 क्वेश्चन में आप लोग के जो है +3 या तो 3 आपके जो है ज़्यादा सही हो सकते हैं या फिर 3 जो है गलत हो सकते हैं। तो आपकी उम्मीद है जनरल वालों कैटेगरी के लिए कि आप लोग का जो है इसमें पूरा चांसेस बनता है, 101% श्योर है कि आप लोग का जो है इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप लोगों ने 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है, अगर आप लोगों ने 150 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं जिसमें 90 आप लोगों ने सही किए हैं, बाकी आप लोग के सारे गलत हैं, तो फिर वहाँ पर चांसेस कम हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग दोस्तों आप सभी को पता है 1/2 के नेगेटिव मार्किंग यानी कि 0.50 के नेगेटिव मार्किंग है, समझ सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर पूरे पूरे चांसेस कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप लोगों ने सिर्फ करेक्ट करेक्ट किए हैं, जैसे कि अगर बात करें ओबीसी कैटेगरी की, अगर ओबीसी कैटेगरी वाले ने अगर 85 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं जिसमें मान लिया अगर उनके 81-82 क्वेश्चन अगर सही हैं, ठीक है ना, 81-82 क्वेश्चन सही है, तो मान लीजिए दोस्तों 170 के आसपास दोस्तों ये जो है बहुत होगा 160 या 165 नंबर बनेंगे, क्लियर है। तो वहाँ पर चांसेस ओबीसी वालों के लिए भी श्योर हो जाता है कि 101% की आप लोग का जो है यहाँ पर चांस पूरा बन जाएगा। अच्छा, एससी की बात करें तो अगर एससी कैटेगरी ने अगर सिर्फ 80 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं लेकिन अगर बिल्कुल सही है, ±3 हो सकता है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है ना, इसमें 3 सही भी हो सकते हैं, मान लीजिए 3 गलत भी हो सकते हैं, तो आपका श्योर है कि 160 मार्क्स पे जो है इसमें जो है इतनी कट ऑफ जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जा सकती। लेकिन आप लोग का जो क्वेश्चन है बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए। और एसटी की बात करें तो एसटी ने अगर 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं जो कि बिल्कुल करेक्ट हैं और एक दो अगर क्वेश्चन गलत किए हैं तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप लोग का भी दोस्तों यहाँ पर जो है सिलेक्शन बिल्कुल श्योर है। ओके, बाकी जो ऑफिशियल जो कट ऑफ आएगी तब भी हम आपको बताएंगे, लेकिन आप इतना हम आपको बता दें एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो इतनी जा सकती है।
क्लियर। और देखिए अगर एक्स सर्विसमैन की बात करें तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के तो अगर 80-90 नंबर आ गए तो उनका तो सिलेक्शन जो है 100% श्योर है कि उनका होना ही होना है। ओके, क्योंकि अगर एक्स सर्विसमैन के जो है अगर 40-45 क्वेश्चन सही हो गए 150 में से तो उनका सिलेक्शन तो हो ही जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट की। तो मैंने फीमेल कैंडिडेट के लिए सारी दोस्तों जो है सभी फीमेल्स की बात करें कैटेगरी वाइज तो सबकी एक ही कट ऑफ जाएगी यहाँ पर। वो आपकी जो है 80 से अगर 85 क्वेश्चन अगर इन कैंडिडेट फीमेल कैंडिडेट के अगर करेक्ट हैं बिल्कुल, मान लीजिए दोस्तों अगर 3 या 4 क्वेश्चन गलत भी होगा इसमें तो भी जो है इनका सिलेक्शन जो है 100% श्योर है कि हो ही जाएगा। ओके, बाकी अगर ऑफिशियल जो भी आपका जो जारी की जाएगी जो कट ऑफ वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। ओके, तो फिलहाल आप लोग इतना मानकर चल सकते हैं कि इतनी कट ऑफ जाने वाली है। ओके, तो अभी आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही आप लोग के साथ बस डिस्कस करना था कि जो है आप लोग की इतनी कट ऑफ जा सकती है। जैसे कि अगर जनरल वाले ने अगर 90 क्वेश्चन सही किए तो जो है उनका मार्क्स जो है 180 के आसपास रहने चाहिए, ठीक है। और अगर दोस्तों ओबीसी का कैटेगरी का है तो 85 क्वेश्चन करेक्ट होने चाहिए, एक दो अगर गलत हैं तो चल सकता है। एससी वालों का दोस्तों मैंने बताया 80 क्वेश्चन सही होने चाहिए और एसटी वालों के लिए 70 क्वेश्चन उनके करेक्ट अटैम्प्ट होने चाहिए। अगर आप लोगों ने मान लिया दोस्तों 90, जैसे कि मान लीजिए दोस्तों अगर इन्होंने 70 क्वेश्चन सही किए और मान लीजिए दोस्तों जो बचे हुए क्वेश्चन है इन्हें शेष वो सारे अटैम्प्ट करने के बाद वो सब गलत निकल गए, तो फिर तो चांसेस बिल्कुल 0% की होगा, ठीक है ना, क्योंकि फिर तो भगवान ही मालिक। अगर आप लोगों ने 70 क्वेश्चन सही किए और बाकी सारे क्वेश्चन गलत कर दिए, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग आप लोग की 1/2 की, तो कैसे हो सकता है। ओके, और फिलहाल ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। देखिए कोई भगवान तो यहाँ पर है नहीं कि जो है इतना क्लियर बता पाए, लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया यहाँ पर, ठीक है। इसलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को दोस्तों जो है लाइक ज़रूर किया कीजिए, डिसलाइक मत किया कीजिए। ओके, लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। बाकी कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आती है UPSSSC vdo के अबाउट तो आपको दोस्तों शेयर की जाएगी, आपके साथ डिस्कस की जाएगी। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आप लोगों से कुछ और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।